Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और जो Last Video था उसमें मैंने आपको बताया था कि कौन सी strategies हैं जो आपको यहाँ पे ट्रेड करनी चाहिए। चार जून को इलेक्शंस के रिजल्ट हैं, उससे पहले आपको क्या ट्रेड करना चाहिए, मैं खुद क्या ट्रेड कर रहा हूँ। तो कैलेंडर स्प्रेड और डायगोनल स्प्रेड, ये दो स्ट्रेटजी मैंने आपको बताई थी कि ये दो स्ट्रेटजी आप ट्रेड कीजिए। तो देखिए ये तो बेस्ट है जो आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो, लेकिन उस वीडियो में मैंने आपको ये भी बोला था लास्ट में कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसके अलावा और आप क्या ट्रेड कर सकते हो। तो कैलेंडर और डायगोनल है, ये अगर आपको आती हैं तो ये आप बिल्कुल ट्रेड कीजिए, they are the best. लेकिन क्योंकि इनका नेचर थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स एडवांस स्ट्रेटजी ये है, स्पेशली डायगोनल स्प्रेड, तो अगर आपको उसमें कंफर्ट नहीं है तो और भी strategies हैं जो आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। तीन strategies मैं आपको बोलूँगा। तो सबसे पहली जो स्ट्रेटजी है वो होगी आयरन कोंडोर। आयरन कोंडोर है उसको आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। क्यों? क्योंकि ये एक इनबिल्ट हेज के साथ आती है, तो यहाँ पे वॉलेटिलिटी हेजिंग भी आपकी साथ साथ हो रही है। और वॉलेटिलिटी क्योंकि अभी ऊपर थोड़ी इन्फ्लेटेड है, बीस इक्कीस के आसपास अभी वॉलेटिलिटी चल रही है, जो VIX का लेवल है वो, तो यहाँ पे आप एक आयरन कोंडोर को ट्रेड कर सकते हो। इसमें एज आपको ये मिलेगी कि आपकी जो प्रॉफिटेबल रेंज है वो यहाँ पे वाइड होने वाली है। जब जो वॉलेटिलिटी थी वो ग्यारह बारह तेरह चल रही थी, वहाँ पे अगर हम एक आयरन कोंडोर को ट्रेड करने जाते, मैं वहाँ पे क्यों मना कर रहा था, क्योंकि वहाँ पे आप एक आयरन कोंडोर को अगर ट्रेड करते तो आपको एक बहुत नैरो रेंज मिलती। आप मार्केट में मतलब आपकी जो प्रॉफिटेबल रेंज है वो इतनी नैरो होती कि मार्केट में थोड़ा सा भी मूव आता, आपकी प्रॉफिटेबल रेंज के बाहर मार्केट जाएगा, वहाँ पे आपको एक लॉस होगा। लेकिन अभी वॉलेटिलिटी इन्फ्लेटेड है, इस वजह से आपको एक वाइड प्रॉफिटेबल रेंज मिलेगी। आप मार्केट को स्क्वीज नहीं कर रहे हो, आप मार्केट को घूमने का मौका दे रहे हो। तो ये स्ट्रेटजी है आयरन कोंडोर, ये अभी आप ट्रेड कर सकते हो। अब दूसरा आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि यार मैं आयरन कोंडोर तो ट्रेड कर लूँगा, लेकिन क्योंकि वॉलेटिलिटी अभी ऊपर जा रही है और election रिजल्ट आने में अभी दो ढाई वीक का टाइम है, तो तब तक अगर और ऊपर गई, VIX का लेवल और ऊपर गया तो मुझे वॉलेटिलिटी की वजह से लॉस होगा, क्योंकि एक option selling strategy है। तो इससे आप मत डरिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी की वजह से आपका जो लॉस है वो बहुत छोटा होगा और एक उसके बदले आपको एक वाइड प्रॉफिटेबल रेंज मिल रही है। अब वॉलेटिलिटी की वजह से लॉस छोटा क्यों होगा? क्योंकि ये इनबिल्ट हेज के साथ आती है, जहां पे आपने ऑप्शन को सेल कर रखा है, एट the same time आपने ऑप्शंस को बाई भी कर रखा है। तो option selling में वॉलेटिलिटी की वजह से जो लॉस होगा वो आपके लिए ऑप्शन बाइंग में प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे आपकी वेगा हेजिंग भी हो रही है, वॉलेटिलिटी हेजिंग है वो भी आपकी यहाँ पे हो रही है। तो मतलब एक तो option selling की आपकी हेजिंग हो रही है, जो डेल्टा हेजिंग है वो भी आपकी हो रही है, और वेगा हेजिंग है वो भी आपकी हो रही है। तो आप बिल्कुल फियरलेस होके इसको ट्रेड कर सकते हो। वॉलेटिलिटी की वजह से बहुत ज़्यादा लॉस आपको नहीं होगा। लो VIX में ट्रेड ना करने का रीज़न यहाँ पे वॉलेटिलिटी नहीं होती है कि VIX है वो कम है इस वजह से आप ट्रेड मत करो। वो मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि आपकी जो रेंज है वो छोटी मिलेगी।
कम VIX में अगर आप ट्रेड करोगे तो रेंज छोटी मिलेगी और रेंज छोटी मिलेगी तो मार्केट जैसे थोड़ा सा भी ऊपर नीचे मूव किया आपको लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा। वो रीज़न है इसको लो VIX में ट्रेड करने का। उसका रीज़न कैलेंडर स्प्रेड या डायगोनल स्प्रेड वाला नहीं है कि लो VIX में आप ट्रेड करोगे वॉलेटिलिटी बढ़ गई तो आपको VIX से लॉस होगा। VIX से जो लॉस होता है वो कोई बहुत बड़ा फैक्टर यहाँ पे नहीं है, क्योंकि वॉलेटिलिटी की हैजिंग यहाँ पे ऑलरेडी हो रही है, इनबिल्ट हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे वाइड रेंज आपको मिल रही है, आप इस स्ट्रेटजी को ट्रेड कर सकते हो। दूसरी स्ट्रेटजी है आयरन फ्लाई। आयरन फ्लाई का भी ऑलमोस्ट सेम ही आप बोल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जैसे आयरन कोंडोर है वो एक स्ट्रैंगल के हैजेज लगा दिए हैं, उसी तरह से आयरन फ्लाई है वो एक स्ट्रैडल के हैजेज लगा दिए हैं। तो आयरन फ्लाई जो है उसको भी आप ट्रेड कर सकते हो। अभी का जो टाइम है वो बिल्कुल वायबल है, यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हो। अगेन उसमें भी सेम आपको VIX से डरने की ज़रूरत नहीं है, इनबिल्ट हैजिंग के साथ वो आती है, तो डेल्टा और वेगा दोनों के हैजिंग यहाँ पे हो रही है। तो ये strategies आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। नेकेड strategies को आपको यहाँ पे ट्रेड बिल्कुल नहीं करना, जैसे स्ट्रैंगल हो गया, स्ट्रैडल होगी या नेकेड OPTION SELLING आप करते हो, उस तरह की strategies को आप यहाँ पे भूल कर भी ट्रेड मत कीजिए। वो आपको कब करनी है वो मैं आपको बता दूंगा, उसका भी टाइम आएगा और इसी दौरान आएगा, जो ये election से पहले का टाइम है उसी दौरान आपको वो भी ट्रेड करनी है, लेकिन अभी सही टाइम नहीं है। वो टाइम जब आएगा मैं ज़रूर आपको एक वीडियो के थ्रू बता दूंगा। देखिए election आ रहे हैं, आप ये मान के चलिए कि election मार्केट के लिए तूफान होता है। एक होता है बजट और एक होता है election. मैं जनरल election की बात कर रहा हूँ जो हर पाँच साल में होता है। बजट को आप बोल सकते हो कि मार्केट के लिए वो एक आंधी है और election जो है ये मार्केट के लिए एक तूफान है। तो इस तूफान में बहुत ज़रूरी है आप सर्वाइव करो, उसके लिए कि आपके जो रूट्स हैं वो बहुत गहरे होने चाहिए। बड़े बड़े पेड़ यहाँ पे उखड़ जाते हैं तूफान में, तो बीइंग ए रिटेल ट्रेडर आपको एक्स्ट्रा अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि आपका पैसा है वो लिमिटेड है। ऐसा नहीं आपके पास टेबल पे बहुत सारा पैसा है, आप अपनी पोजीशंस को उस तरह से मैनेज कर लोगे, पैसे के दम पे आप मैनेज कर लोगे। तो क्योंकि पैसा लिमिटेड है तो आपको ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होने की ज़रूरत है। election में बहुत ही विजिलेंटली आपको ट्रेड करना है, ऐसे अनाड़ी की तरह कोई भी ट्रेड आपको यहाँ पे नहीं लेना है। और इसीलिए क्योंकि ये कितना इंपॉर्टेंट इवेंट है, मैं एक लाइव वर्कशॉप लेके आ रहा हूँ जो होगी इस मंथ का जो last Sunday that is on twenty six May. Election से एक वीक पहले मैं ये वर्कशॉप लेके आऊँगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि इलेक्शंस का और मार्केट का जो रिलेशन है उसको मैं इन डिटेल आपको समझाऊंगा, विद प्रूफ मैं आपको पूरे डेटा के साथ आपको दिखाऊंगा कि इन दोनों के बीच का रिलेशन क्या है और क्या आपको इससे सच में डरना चाहिए या नहीं, और कैसे आप इसको सेल कर सकते हो। जिसको मैं बोल रहा हूं कि भाई election है वो एक तूफान होता है, तो उसको आप सेफली किस तरह से सेल कर सकते हो, ये सब कुछ मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा। और इसी के साथ इस वर्कशॉप में मैं आपको एक स्ट्रेटजी भी दूंगा जो आप ट्रेड कर सकते हो। और इस स्ट्रेटजी की अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको किसी भी तरह का कोई एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है। ये एक बिल्कुल सेफ और साउंड स्ट्रेटजी है जिसमें आपका रिटर्न है वो भी ऐसा नहीं है कि आप रिटर्न के ऊपर सेक्रीफाइस कर रहे हो, एक डिसेंट रिटर्न आपको यहाँ पे मिलेगा। और साथ ही अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो तो भी आप इसको ट्रेड कर सकते हो, क्योंकि ये जो स्ट्रेटजी मैं आपको बताने वाला हूं इसमें सारे एस्पेक्ट मैंने कवर किए हैं। सबसे पहला तो ये कि आपको इसमें एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है। दूसरा, अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो तो भी आप इसको कर सकते हो, क्योंकि इसमें स्क्रीन टाइम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और तीसरा, election जो है, जो इतना बड़ा इवेंट है, उसके पहले हम उसको एनालाइज करेंगे कि election और मार्केट का जो रिलेशन है वो मैं आपको पूरा इन डिटेल समझाऊंगा और उसके बाद उसके इनलाइन रह के ये स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊंगा जो आप कर सकते हो, जो कि बिल्कुल सेफ और साउंड होने वाली है। तो देखिए, मार्केट में गारंटी जैसे शब्दों का यूज़ करना तो सही नहीं है, वो यूज़ करने में मुझे डर भी लगता है, लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं आपको दावे के साथ ज़रूर बोल सकता हूँ कि जो एक election का एक हवा बना के रखते हैं या जो election का एक डर फैला रहता है हमारे चारों ओर, इस वर्कशॉप में आपका वो डर है वो मैं दावे के साथ दूर कर दूंगा। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे आपको बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत है। अगर आपको प्रॉपर टूल्स पता हैं तो फिर आप इसको ईजिली सेल कर सकते हो। जैसा कि ये चैनल का नाम मैंने रखा Option Sailor. Option Sailor का जो मीनिंग है वो यही है कि option is a vast subject, जो एक समुद्र है जिसमें आप सेल कर सकते हो, आपको अगर एडजस्टमेंट आते हैं, आपके पास सही टूल्स हैं तो। तो similarly I will tell you कि how you can sell this election. Election और मार्केट का एक पुराना नाता रहा है, तो यहाँ पे जब ये जो वॉलेटिलिटी बढ़ती है उसमें आप किस तरह से सेल कर सकते हो, कैसे आप सेफली वहाँ पे भी पैसा बना सकते हो, ये मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो नेक्स्ट संडे को ये वर्कशॉप लेके मैं आ रहा हूँ। नीचे मैंने व्हाट्सएप नंबर दे दिया है, इस पे कॉन्टैक्ट करके आप रजिस्टर करवा सकते हो। और don't worry, क्योंकि ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है और आज के टाइम के लिए बड़ी रिलेवेंट है, election का रिजल्ट आने वाला है, तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ही पहुँच पाए, इसलिए मैंने इसकी फीस है वो बिल्कुल कम रखी है। और दूसरी बात, मैं इसको लाइव कर रहा हूँ जहाँ पे हम आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चैनल के पुराने व्यूअर हो तो आपको पता होगा, पहले मैं लाइव वर्कशॉप कंडक्ट करता था, लेकिन जब से मैंने ऐप को लॉन्च किया है उसके बाद से मैंने वर्कशॉप करना बंद कर दिया है, क्योंकि जो कोर्सेज है, जो कंटेंट है वो मैं ऐप पे डाल देता हूँ। तो एक साल से ज़्यादा का टाइम हो गया है कोई भी वर्कशॉप मुझे किए, लेकिन इस चीज़ की मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि मैं लाइव वर्कशॉप लेके आऊँ, क्योंकि वहाँ पे हम इंटरेक्ट कर सकते हैं, आप सवाल पूछ सकते हो। तो ये सबसे सही टाइम है, माहौल भी इस तरह का बन रहा है और यहाँ पे एक मेंटोरशिप की ज़रूरत होती है एक रिटेल ट्रेडर को, तो इसीलिए ये वर्कशॉप है, ये मैं लाइव लेके आ रहा हूँ। तो मैं आप सभी को इनकरेज करूंगा कि आप इस वर्कशॉप के लिए रजिस्टर कर सकते हो और शुरू के 25 स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए एक स्पेशल 40% का डिस्काउंट भी यहाँ पे होगा। तो चलिए अब तीसरी स्ट्रेटजी की बात कर लेते हैं। दो स्ट्रेटजी मैंने आपको बता दी है, एक आयरन कोंडोर और एक आयरन फ्लाई। अब जो तीसरी स्ट्रेटजी है ये एक ऑप्शन बाइंग स्ट्रेटजी है जो आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो, और ये स्ट्रेटजी है एक लॉन्ग स्ट्रैंगल। जी हाँ, एक लॉन्ग स्ट्रैंगल को भी आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो, लेकिन ये जो स्ट्रेटजी है लॉन्ग स्ट्रैंगल, उसमें दिक्कत ये होगी कि वॉलेटिलिटी ऊपर जा रही है, उससे तो ठीक है मुझे प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन ऑप्शन बाइंग में दिक्कत ये होती है कि थीटा डीके भी होता है। तो यहाँ पे चलो ये तो हम बोल सकते हैं कि election से पहले और वॉलेटिलिटी है वो नहीं गिरेगी, तो वेगा की वजह से मुझे लॉस नहीं होगा, वहाँ पे मैं इम्यून हूँ। लेकिन हर एक पासिंग डे के साथ जो टाइम वैल्यू है वो टूटेगी, जो थीटा डीके है वो होगा, तो वो एक मेरा लॉस यहाँ पे हो सकता है। तो ये जो फैक्टर है ये इसकी कॉम्प्लिकेशंस को बढ़ाता है। तो एक वीडियो लेके आऊंगा मैं आगे और उस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि लॉन्ग स्ट्रैंगल अगर आप ट्रेड करते हो तो वो आप किस तरह से कर सकते हो। एक प्लेन वनीला स्ट्रेटजी आपको ट्रेड नहीं करनी है। यहाँ पे जो थीटा डिके है वो आपका ऑप्शन बाइंग में कैसे कम हो सकता है, कैसे आप उसको हटा सकते हो, वो टूल भी मैं आपको बताऊंगा। तो long strangle without theta decay आप किस तरह से ट्रेड कर सकते हो, कल के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा। तो ये तीन स्ट्रेटजी हैं, जो पहली है आयरन कोंडोर है, दूसरी आयरन फ्लाई और तीसरी लॉन्ग स्ट्रैंगल। लेकिन लॉन्ग स्ट्रैंगल है वो प्लेन वनीला ट्रेड नहीं करनी है, उसमें कौन से टूल हैं वो मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि आज वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और हाँ, एक ज़रूरी चीज़ ये कि जो मैंने आपको आयरन फ्लाई और आयरन कोंडोर बताया है वो आप प्लीज़ वीकलीज़ में ट्रेड मत कीजिए, वो आपको मंथलीज में ट्रेड करना है। वीकलीज में अगर आप ट्रेड करोगे तो जो हमारा पर्पज़ है उसको ही हम लूज़ कर देंगे, अगेन आपकी जो प्रॉफिटेबल रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा नैरो हो जाएगी। तो अगर आप मंथलीज में ट्रेड करते हो तो इन्फ्लेटेड वॉलेटिलिटी में आपको ज़्यादा एक वाइड रेंज मिलेगी। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, कल के वीडियो में मिलते हैं जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि एक लॉन्ग स्ट्रैंगल को बिना थीटा डिके के आप किस तरह से ट्रेड कर सकते हो। So thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.